मैंने कहा था जेल का ताला टूटेगा, मनीष कश्यप छूटेगा। आज जेल का ताला खुला है और मनीष कश्यप छूटा है। अमीरे शहर का हमने गरूर तोड़ा है।
अच्छा।
अमीरे शहर का हमने गरूर तोड़ा है। अम्ल से अपने हवाओं के रुख को मोड़ा है। अम्ल से अपने हवाओं के रुख को मोड़ा है। वो बनना चाहते हैं फिर गुलिस्तां के माली, वो बनना चाहते हैं फिर गुलिस्तां के माली। कली कली का जिन्होंने लहू निचोड़ा है। जीत एक सैनिक के बेटे की नहीं है, ये जीत एक सैनिक की पत्नी के बेटे की नहीं है, ये जीत मानवता की जीत है, इंसानियत की जीत है, सत्य की जीत है। ये जीत है बुराई पर अच्छाई की। ये जीत है जब राजनीति के रहकर आप किसी की आवाज को दबाने का प्रयास करेंगे तो उसकी जीत है। कश्यप ने बिना किसी जाति, क्षेत्र, भाषा, संप्रदाय के लोगों के काम आया। किसी दीन दुखी को जरूरत थी, मनीष कश्यप उनके लिए दीवार की तरह खड़ा था। किसी को परेशान किया जा रहा था झूठा, मनीष कश्यप उसकी रक्षा के लिए कवच बन के खड़ा था।
मनीष कश्यप ने जेल जाने से पहले एक वर्ड जो है अपने जुबान से निकाला था कि जैसे ही हम जेल से बाहर आएंगे 180 दिनों के अंदर सरकार गिरा देंगे। क्या अब यह संभव हो?
देखिए, मैं
तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, और आज वो तारीख आया। उसके बाद जो है मनीष कश्यप को फाइनली जो है जेल से बाहर कर दिया गया। ऐसे में जो है अभी हमारे साथ वरिष्ठ वकील डॉक्टर Ap Singh सर है। सबसे पहले तो बहुत बहुत बधाई सर।
बहुत बहुत आपको बधाई, सारे देश के लोगों को बधाई, एनआरआईज को बधाई, जो लोगों ने हमारी इस लड़ाई में मनीष कश्यप का साथ दिया, हमारा साथ दिया, तमाम मीडिया बंधु, इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया, सभी लोग, सभी संगठन के लोग, जिनमें सभी जाति, धर्म, क्षेत्र, भाषा, संप्रदाय के लोग शामिल हैं, सभी को बहुत बहुत बधाई, हार्दिक बधाई, क्योंकि ये जीत एक सैनिक के बेटे की नहीं है, ये जीत एक सैनिक की पत्नी के बेटे की नहीं है, ये जीत मानवता की जीत है, इंसानियत की जीत है, सत्य की जीत है। ये जीत है बुराई पर अच्छाई की। ये जीत है जब राजनीति के रहकर आप किसी की आवाज को दबाने का प्रयास करेंगे तो उसकी जीत है ये।
कहने का ही सर देखा जाता था, एक बोली चला था कि सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं।
मैंने कहा था सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं। मैंने कहा था जेल का ताला टूटेगा, मनीष कश्यप छूटेगा। आज जेल का ताला खुला है और मनीष कश्यप छूटा है।
मैंने कहा था, पेट में बच्चा जेल में बंदा जीवन भर नहीं रहता है, निकालना पड़ेगा उन्हें।
अच्छा।
निकालेंगे और निकला, और इसी 2023 के अंत होने से पहले मनीष कश्यप बाहर हुआ। इस साल के हमारे सारे केस सुखांत के साथ, अच्छे निर्णय के साथ, अच्छे डिसीजन के साथ हुए। हमारी सर्वो भवन्ति सुखना सर्वे संतु निरामया की प्रेरणा है, और यही मनीष कश्यप में भी हुआ। मनीष कश्यप ने बिना किसी जाति, क्षेत्र, भाषा, संप्रदाय के लोगों के काम आया। किसी दीन दुखी को जरूरत थी, मनीष कश्यप उनके लिए दीवार की तरह खड़ा था। किसी को परेशान किया जा रहा था झूठा, मनीष कश्यप उसकी रक्षा के लिए कवच बन के खड़ा था। किसी बीमार के इलाज के लिए मनीष कश्यप उसके लिए फरिश्ता बनकर, डॉक्टर बनकर उसका एडमिशन करा रहा था। मनीष कश्यप ने जो मानवता को जिंदा रखने के लिए, मानव धर्म को जिंदा रखने के लिए काम किए हैं, आज उन दुआओं का फल है कि हमने राष्ट्रीय सुरक्षा कानून हटवाया, एनएसए हटा, और मनीष कश्यप पर जो धाग लगा रखा था कि वो राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा है, मैं कहता था एक सैनिक का बेटा इस देश की राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा कैसे हो सकता है, वो सब कुछ सामने आया है।
सर, आखिरकार सरकार के ऐसी कौन सी मजबूरी थी कि अब तक जो है मनीष कश्यप को लगभग 9-10 महीना होने जा रहा है?
वो होता है, सिस्टम होता है।
हाँ।
हम कानून में विश्वास करते हैं। हम सुप्रीम कोर्ट गए, हम मदुरई हाई कोर्ट गए, हम पटना हाई कोर्ट गए, हम मदुरई के न्यायालय में गए, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट गए, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से लेकर माननीय सर्वोच्च न्यायालय तक लड़ी जाने वाली लड़ाई समय लगता है, समय तो लगता है।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, अब जो आगे कानून बने हैं, माननीय गृह मंत्री जी ने, देश के माननीय अमित शाह जी ने जो नए कानून संसद में कल और परसों में जो पास किए हैं, उन कानूनों में तारीख पर तारीख नहीं मिलेगी, दंड मिलेगा, न्याय मिलेगा, जस्टिस मिलेगा।
सर, मनीष कश्यप के सामने जब भीड़ आया था उस टाइम जो है उन्होंने एक एक वर्ड जो है अपने मुंह से निकाले हैं कि जो आप लोग साइड हो जाओ वरना हमें फिर से कहीं जेल में डाल देगा, कहीं डर तो नहीं गया?
भीड़ इतनी है, भीड़ इतनी है, शोहरत इतनी है, प्यार इतनी है, मोहब्बत इतनी है, मान सम्मान इतना है, तो लेकिन हमें बिहार पुलिस पर भी भरोसा है। लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने वाली संस्थाएं हैं, वो कानून की व्यवस्था रखेंगी, सब कुछ करेंगी अपने हिसाब से, और मनीष कश्यप के लिए सब रास्ते साफ होंगे, ऐसी कोई बात नहीं। <coughs> वो कहते ना, अमीरे शहर का, अमीरे शहर का हमने गरूर तोड़ा है, अमीरे शहर का हमने गरूर तोड़ा है, अम्ल से अपने हवाओं के रुख को मोड़ा है, अम्ल से अपने हवाओं के रुख को मोड़ा है, वो बनना चाहते हैं फिर गुलिस्तां के माली, वो बनना चाहते हैं फिर गुलिस्तान के माली, कली कली का जिन्होंने लहू निचोड़ा है।
हाँ। अच्छा।
मनीष कश्यप जैसे निर्दोष पर एनएसए और रासुका लगवाई है जिन्होंने।
सर एक और सवाल है कि जब जैसे ही मनीष कश्यप जेल से बाहर आए वैसे ही जो है कंस, कंस से तुलना कर रहे थे।
नहीं, ये मैं अपने व्यक्तिगत अलग विचार हो सकते हैं भाई। मेरा तो page doctor Ap Singh lawyer, Instagram doctor Ap Singh lawyer बधाइयों से भर गया, खुशियों से भर गया, मुबारकबाद से भर गया, जय हो जय हो जय हो से भर गया, सत्य की जीत हो से भर गया, मनीष कश्यप जिंदाबाद से भर गया और अगला सीएम मनीष कश्यप बने बिहार का, इस बात से भर गया। बिहार के कई अखबारों ने, नामी गिरामी अखबारों ने, चैनल्स ने लिखा कि हो सकता है अगला चीफ मिनिस्टर बिहार का मनीष कश्यप बने, doctor AP Singh, senior counsel supreme court लिखा। तो लोगों की जन भावना है, लोगों का भाव है, क्योंकि पत्रकार इस देश में मैं समझता हूं पत्रकारिता निडर, निष्पक्षता के साथ, निर्भीकता के साथ पत्रकारिता करनी चाहिए। मेरी माताजी ने भी सिखाया था कि सामने पहाड़ हो, वही मैंने मनीष कश्यप को आज सिखा दिया कि जब उसने फोन किया निकलने के बाद, जेल से बाहर आने के बाद बधाई दी, धन्यवाद किया, मैंने कहा मनीष कश्यप सामने पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो, तुम कभी डरो नहीं, तुम कभी झुको नहीं। ये हमने आह्वान किया है उसके साथ।
सर मनीष कश्यप ने जेल जाने से पहले एक वर्ड जो है अपने जुबान से निकाला था कि जैसे ही हम जेल से बाहर आएंगे 180 दिनों के अंदर सरकार गिरा देंगे। क्या अब यह संभव होगा?
देखिए, मैं इन बातों से तकल्लुफ नहीं रखता, कानून में विश्वास रखता हूं, अदालत में विश्वास रखता हूं।
हाँ।
ये दिन गिनने का काम मेरे से नहीं होता है, ये दिन गिनने का काम मैं उचित भी नहीं समझता, ऐसा बोलना भी मैं, मैं उचित नहीं समझता हूं।
अच्छा। हाँ।
संवैधानिक सिस्टम है, लोकतंत्र है, जितने जिसकी हिस्से भागीदारी उतनी उसकी भागीदारी, जितनी उसकी हिस्सेदारी, जितने जिसके पास विधायक होंगे वही मुख्यमंत्री बनेगा, जितने जिसके पास सांसद होते हैं वही प्रधानमंत्री बनता है।
अच्छा। हाँ। हाँ।
उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। चुनाव है, चुनाव की प्रक्रिया है, चुनाव हमारे यहाँ बहुत बड़े महापर्व के रूप में माना जाता है, सबको उस पर विश्वास है। हम दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र हैं, we are mother of democracy, हम लोकतंत्र की जननी हैं। दुनिया में इकलौते ऐसे विश्व के देश हैं जो आबादी में भी सबसे ज़्यादा हैं और लोकतंत्र की प्रक्रिया और लोकतंत्र की प्रणाली में भी सबसे ज़्यादा विश्वास रखते हैं।
सर एक और सवाल रहेगा अंत में कि जिस तरीके से मनीष कश्यप ने पहले जो है निर्भीकता के साथ अपने पत्रकारिता को जारी रखा था, अब वह रख पाएंगे?
अब उससे ज्यादा रखेगा, क्या बात आप करते हो?
अब उसके साथ उसका बड़ा भाई डॉक्टर Ap Singh बैठा है यहां सुप्रीम कोर्ट में।
अच्छा।
अब उससे ज्यादा रखेगा। अब उसके साथ दिल्ली की ताकत है, अब उसके साथ गरीबों, मजदूरों, शोषितों, पीड़ितों, मजदूरों, मजलूमों की दुआएं हैं। अब मनीष के साथ सर्वधर्म समभाव है। अब मनीष के साथ सभी जाति, धर्म, क्षेत्र और भाषा संप्रदाय के लोगों का प्यार है। अब मनीष के साथ एनआरआई लोगों का साथ है। अब मनीष के साथ छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पूर्वांचल, प्रवासी, हिंदी भाषी मजदूरों का साथ है। अब गाड़ी और तेज दौड़ेगी, देखना, अब ये डबल इंजन की गाड़ी दौड़ेगी।
जिस तरह से मनीष कश्यप को अब तक समर्थन मिला है, ऐसे में जो है अब जो है मनीष कश्यप को भारत का बेटा कहा जा सकता है।
Son of Bihar, son of Bihar से शुरू हुआ और सन ऑफ इंडिया बनेगा।
हाँ। अच्छा।
सन ऑफ इंडिया क्यों नहीं बनेगा? अभी पहले वहां मुख्यमंत्री, एक दिन आएगा, मैंने कहा था एक दिन आएगा। मेरी अब तक की भविष्यवाणियां सारी सच हुई।
Yes sir.
Brijbhushan Sharan Singh में कहा, हमने कहा कोई माई का लाल नहीं जो ब्रजभूषण सिंह को अरेस्ट करा के दिखा दे। आनंद मोहन सिंह के बिहार के केस में कहा मैंने कि कोई माई का लाल ऐसा नहीं है जो आनंद मोहन सिंह को दोबारा जेल भिजवा दे। वो लोगों के मसीहा हैं, जनता के मसीहा हैं, गरीबों दलितों के मसीहा हैं। बाहुबली लोग कहते हैं उन्हें, बाहुबली सांसद कहते हैं वो लोग जिन्होंने लोगों के घरों पर कब्जे किए, जमीनों पे कब्जे किए, लोगों ने उनके लोगों की हत्याएं की, वो लोग डरते हैं, उनको डरना भी चाहिए, क्योंकि आनंद मोहन सिंह न्याय के साथी हैं। वो मेरी भविष्यवाणी। सीमा सचिन मीना के बारे में सब भविष्यवाणियां सही। सोनिया अख्तर अपनी ससुराल पहुंची, शिवालिक रह रही है, वो भविष्यवाणी सब हुई। हाथरस केस में मैंने कहा था झूठे फंसाए गए, लोग कह रहे थे फांसी दो, फांसी दो, फांसी दो, बाइज्जत बरी अलीगढ़ की ट्रायल कोर्ट से बाइज्जत बरी कराए और सबके सामने है। मीडिया ट्रायल होने के बावजूद भी, मीडिया ट्रायल होने के बावजूद भी ऐसे अद्भुत काम हुए हैं। इसके लिए सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक है सर, बहुत बहुत धन्यवाद। तो जिस तरीके से आपने सुने, मनीष कश्यप ने जैसे ही आज जेल से बाहर हुआ उसके बाद जिस तरीके के जो बयान दिया उसी पर जो सर का बयान जो अपना राय था वो रखे। फिलहाल इस वीडियो के बारे में आपका प्रतिक्रिया क्या कहता है नीचे कमेंट में लिखते हुए जाएगा। मिलते हैं किसी अन्य खास खबरों के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।